दोस्तों, अक्सर ही कपल्स के मन में एक डर रहता है। वो बार बार कॉल करके हमसे पूछते भी हैं कि क्या मैम, court marriage के दौरान रजिस्ट्रार साहब, जो जज साहब होते हैं, वो हमसे किस प्रकार के सवाल करते हैं। तो उसके जवाब में हम आपको बता दें कि जब court marriage के लिए आप रजिस्ट्रार साहब के सामने पेश होते हैं तो वहाँ पर लड़की से कुछ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जिसमें सबसे पहला रहता है उसका नाम क्या है, उसकी उम्र क्या है। इसके अलावा जो ज़रूरी रहता है वो ये पूछा जाता है कि क्या लड़की अपनी मर्जी से आई है, इसके पीछे कोई दबाव या डर तो नहीं है, कोई इसे ब्लैकमेल तो नहीं कर रहा है। इस प्रकार के क्वेश्चंस लड़की से पूछे जाते हैं और वहीं लड़के से पूछा जाता है उसकी उम्र क्या है और साथ ही वो भी अपनी मर्जी से आया है। लड़के से जो ज़रूरी प्रश्न पूछा जाता है वो ये होता है कि वह लड़की का पालन पोषण कैसे करेगा, उसके पास इनकम के क्या सोर्सेज हैं और साथ ही क्या वो भविष्य में लड़की को किसी भी प्रकार से धोखा तो नहीं देगा। तो इस प्रकार के जो क्वेश्चंस हैं वो रजिस्ट्रार साहब के द्वारा कपल से पूछे जाते हैं वेरिफिकेशंस के लिए। और जो वो सरकारी विभाग होता है वहाँ कैमरे भी लगे होते हैं, तो वहाँ पर ये सभी नोट रहता है। तो अगर आपको इस बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए कि क्या होता है, कैसे होता है, किस प्रकार से आपको इसमें मदद मिल सकती है, तो आपको हमारा फ्री हेल्पलाइन नंबर ऊपर स्क्रीन पर दिख रहा है 8295723604। आप इस पर कॉन्टैक्ट करके हमसे इस बारे में जानकारी ले सकते हैं।